हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सब, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने ही चैनल Study Buddy में। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया ने अपना जो एडमिशन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस था उसे दोबारा से रीओपन किया है, उसे रीओपन किया है और एक किन के लिए रीओपन हुआ है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहला ये आपको क्या करना है, जामिया मिल्लिया इस्लामिया के साइट ओपन करने कर लेनी है J M I C O E dot in, ठीक है। फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है। फिर आपको यहाँ देखिए दिखाई दे रहा होगा यू जी पी जी, यहाँ यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। Click here to apply for U G P G B Tech B Arch जिसके लिए भी है। तो सिर्फ देखिए ये उनके लिए है जो जितने जो कोर्स सी यू टी के अंडर आते हैं, जितने कोर्स सी यू टी के अंडर आते हैं आप उन कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। अ, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा न्यू रजिस्ट्रेशन, तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कीजिए, जो प्राइमरी डेटा मांग रहा है उस प्राइमरी डेटा को फिल कीजिए। इससे आपका यहाँ पर आपका एप्लीकेंट का नेम हो जाएगा, अगर मिडल नेम लास्ट नेम है तो उसको भी फिल कर दीजिए। फिर उसका डेट ऑफ बर्थ हो जाएगा, जेंडर हो जाएगा, father name, mother name, email ID और फिर आप पासवर्ड एक चूज़ कर लेंगे, फिर मोबाइल नंबर। इतनी चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ने वाली रजिस्ट्रेशन करते वक्त। एक बार आप इन चीज़ों को करने के बाद, अब फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे सब साइन अप पर क्लिक करना है। जैसे ही साइन अप आप क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर, आपके जो आपने यहाँ पर जो मोबाइल एप्लीकेंट मोबाइल नंबर दिया होगा जो भी, तो उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा और उसके साथ ही साथ आपके ईमेल आईडी पर भी ओटीपी जाएगा और ओटीपी के साथ साथ ईमेल आईडी पर आपको एक लिंक जाएगा, एक लिंक जाएगा जामिया की तरफ से, एडमिन के नाम से होगा, एडमिन के नाम से एक लिंक जाएगा, उस पर आप क्लिक करके डायरेक्ट उसे एक्टिवेट कर सकते हो, डायरेक्ट उसे एक्टिवेट कर देते हो। आइए एक्टिवेट करके भी दिखाते हैं कि कौन कौन से कोर्स को जामिया ने सीयूईटी के थ्रू लाया इस बार। तो देखिए मैंने लॉगिन करा लिया। लॉगिन कराने के बाद आप माई एप्लीकेंट पर जाएँ, माई एप्लीकेशन पर जाएंगे। एप्लीकेशन पर जाने के बाद हम सेलेक्ट करते हैं यूजी कोर्स, बैचलर डिग्री। तो देखिए बैचलर डिग्री में कौन कौन से कोर्स को जामिया ने सीयूईटी के थ्रू दिया हुआ है। तो हालांकि प्रोस्पेक्टस में सब सारा कुछ मेंशन है, लेकिन फिर भी आप एक बार देख सकते हो कि आप इन सब फॉर्म के लिए, इन सब कोर्स के लिए आप फॉर्म भर सकते हो। जैसे बीए हिस्ट्री के लिए भर सकते हो, बीए ओकेजनल के लिए जैसे सेल्फ फाइनेंस है उसके लिए भर सकते हो, बीएससी बायोटेक्नोलॉजी के लिए भर सकते हो, फिर बीए टर्किश लैंग्वेज के लिए भर सकते हो, बीए हिंदी के लिए, बीए संस्कृत के लिए, बीए पर्शियन के लिए, बीए उर्दू के लिए। अभी आगे और भी है, आगे भी और भी है। जैसे कि देखिए हम आपके पास एक कोर्सेज आ गया BSc physics honours, BSc आपका अच्छा केमिस्ट्री ऑनर्स मैथमेटिक्स के लिए, और फिर एक कुछ बीए इकोनॉमिक्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, फिर कोरियन लैंग्वेज है, फिर उसके बाद फ्रेंच है, फिर उसके बाद आप स्पेनिश है। तो इन बस सिर्फ इन सब के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, इन सब कोर्सेज़ के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी के जो कोर्सेज है उसका रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है, जिसका लास्ट डेट तीस मार्च था, तीस मार्च का आपका लास्ट डेट था, उसी दिन क्लोज हो गया है। हाँ, अगर आपको रीराइट करना है, कुछ आपका चेंज मतलब उसमें कुछ चेंजिंग करना है तो उसके लिए भी आप लॉगिन करा के चेंज कर सकते हो चार तारीख से लेकर दस तारीख के बीच में।
जैसे आज ता-, चार तारीख हो गया, आज आप लॉगिन कराओगे, लॉगिन हो जाएगा। अगर कुछ छोटी मोटी जो एरर है उसे दूर करना है, आ, कोई डेटा आप मिस कर दिए हो भरने में तो उसको दोबारा से आप रीराइट कर सकते हो। तो ऐ-, बस इन सब कोर्सेज़ के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब अप्लाई करने का भी बहुत ही आसान मेथड है, बहुत ही आसान मेथड। जैसे हमें सपोज that, suppose that हमें बी एस सी मैथमेटिक्स के लिए अप्लाई करना था, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे, फिर प्रोसीड पर चले जाएंगे। तो जैसे ही प्रोसीड पाएंगे देखिए यहाँ पर आएगा, टिक कर दीजिएगा और फिर ऐड कोर्स पर टिक कर दीजिएगा। जैसे ही ऐड कोर्स पर टिक किया तो देखिए आपको कुछ एक ऐसा इंटरफेस दिखाई दे देगा जिसमें आपको सबसे पहले यहाँ पर कोई, आ, पांच फेज है, पांच फेज में आपका एग्ज़ाम मतलब फॉर्म भरा जाएगा। इस फेज में आपको बस खाली ओके कर देना है, कुछ एक छोटा एक छोटा छोटा मोटा एक डेटा होगा जिसको आपको टिक करके फिर ओके कर देना है। फिर यहाँ पर आपका फोटो सिग्नेचर अपलोड होगा, अपलोड होगा, फिर यहाँ पर एकेडमिक डिटेल अपलोड होगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर, अ, डॉक्यूमेंट डिटेल अपलोड होगा, फिर उसके बाद प्रेफरेंस, प्रेफरेंस की मतलब किसको प्रेफरेंस पहले देना चाहते हैं, किसको बाद में देना चाहते हैं। फिर उसके बाद आपका प्रीव्यू एंड कंफर्म फॉर्म पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो आइए ये वन बाई वन करके आपको दिखाते हैं कैसे आपको सी यू टी का फॉर्म भरना है। तो देखिए जब आप फॉर्म के लिए अप्लाई करोगे तो पहले यहाँ पर पहले नंबर पर C U T application number मांग रहा है, तो इसका मतलब सबसे पहले आपको सी यू टी में अप्लाई करना पड़ेगा, सी यू टी में अप्लाई करना पड़ेगा, सी यू टी का फॉर्म भरना पड़ेगा, then उसके बाद आपको जामिया का फॉर्म भरना पड़ेगा या फिर किसी और यूनिवर्सिटी का फॉर्म भरना चाहते हो तो सबसे पहले आपको सी यू ई टी का फॉर्म भरना पड़ेगा। सी यू ई टी का फॉर्म भरने के बा-, बाद ही आप इसको फॉर्म को प्रोसीड कर सकते हो, क्योंकि देखिए सबसे पहले ही नंबर पर काम क्या मांग रहा है आपका C U T application number मांग रहा है। तो यहाँ पर हम एक आर्बिट्री कोई सा भी नंबर सेलेक्ट करके फिर आपको दिखाते हैं कि आगे आपको क्या करना है, कैसे आपको फॉर्म भरना है। अ, सारा डेटा भरने के बाद, सारा डेटा आपको भरने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेवन प्रोसीड पर आपको क्लिक करना है। तो आइए सेवन, अ, सेवन प्रोसीड पर क्लिक करते हैं। तो देखिए जैसे सेवन प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ से आपका, अ, सिग्नेचर एंड फोटो आ जाएगा कि सिग्ने आप, आप यहाँ पर फोटो अपलोड करना पड़ेगा, यहाँ पर सिग्नेचर, और जो फोटो का लेंथ है वो आपको, अ, रहना चाहिए 4.5 सेंटीमीटर इंटू 3.5 सेंटीमीटर का होना चाहिए और 100 के बी से कम होना चाहिए, 100 के बी से कम होना चाहिए। तो आइए हम दोनों को अपलोड करके फिर आपको दिखाते हैं आगे का प्रोसीजर। तो देखिए अपलोड करने के लिए आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर चूज़ फाइल लिखा हुआ है, अ, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा चूज़ फाइल लिखा हुआ है, चूज़ फाइल पर क्लिक कीजिए। जैसे चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे आपका जहाँ भी आपका स्टोरेज होगा वहाँ पर चला जाएगा ये, और फिर वहाँ से आप ईजिली आप सेलेक्ट कर सकते हो। सेलेक्ट करते ही आपका फिर उसके बाद आपको अपलोड सिग्नेचर पर क्लिक करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है अपलोड सिग्नेचर, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो आइए हम वही करने वाले हैं। यहाँ पर अपलोड सिग्नेचर पर क्लिक किया तो देखिए एक अपलोड हो गया। फिर उसके बाद आपको यहाँ नीचे लिखा हुआ है सेव एंड प्रोसीड, तो आपको वहाँ क्लिक करना है। तो ये इसको क्लिक करके अगला स्टेप बताते हैं कि आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। अब यहाँ पर आपसे डिटेल पूछेगा, तो डिटेल में आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप पास आउट हो तो पास आउट पर क्लिक करना है, अगर नहीं हो तो अगर रिजल्ट अवेटेड है तो आपको कुछ भरने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यहाँ से आप देख लीजिए कि कौन से, किस यूनिवर्सिटी से आप पास आउट है, मतलब किस बोर्ड से आप पास आउट है।
तभी जनरली सब एन सी आर टी से होते हैं तो सी बी एस ई हम ओपन कर लेते हैं, सी बी एस ई, ठीक है, सी बी एस ई हमने ओपन कर लिया। फिर उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, जैसे आपका ईयर ऑफ पासिंग 2024 होगा तो 2024 हम कर देते हैं और रिजल्ट अवेटेड डाल देते हैं, जिससे कि क्या होगा, हमें आगे का कोई डेटा भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इन केस इन केस अगर आप 2023 डाल रहे हो, यानी मैं 2023 डाला और रिजल्ट अवेटेड नहीं लिखा, उस केस में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे। उस केस में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर हमने वहाँ पे स्कूल एक्स वाई जेड लिख देते हैं, एक्स वाई जेड। फिर उसके बाद डिवीज़न हम फर्स्ट डाल देते हैं। फिर उसके बाद आपका मार्क्स ऑब्टेन कितना आपने पाया है मार्क्स, तो मान लेते हैं कि 500 में होता था, हम 480 मान लेते हैं, फोर चलिए 460 हो गया, और अप टू 500 में। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा आप कितने परसेंटेज हैं। अब देन सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करोगे आप, सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए आपसे डॉक्यूमेंट मांगेगा। यहाँ से आपको डॉक्यूमेंट आप मतलब जो भी आपका मतलब रिजल्ट है उसको आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ भी हम क्या करते हैं, कोई एक जो भी हम एक कोई रैंडम ऐसी कोई डेटा एक अपलोड कर देते हैं। तो हम यहाँ पर क्लिक किए, जहाँ भी आपका स्टोरेज में जहाँ भी आपका मार्कशीट होगा उसको आप सेलेक्ट कर देना है। तो आइए हम इसका हम क्या करते हैं, इसी को फिलहाल अपलोड कर देते हैं। चलिए कंटिन्यू किया। और फिर उसके बाद देखिए मैं एक बात आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि यहाँ पर आपसे सर्टिफिकेट नंबर पूछ रहा है। तो सर्टिफिकेट नंबर क्या होता है, तो जब सपोज that ये आपका आ, कोई मार्कशीट है तो देखो यहाँ पर एक नंबर लिखा होता है, या एक किसी के यहाँ लिखा होता है, किसी के यहाँ लिखा होता है, तो वही आपका सर्टिफिकेट नंबर है, वही आपका नंबर है। अगर इन केस ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं समझ में आए तो रोल नंबर भी आप डाल सकते हो। अगर नहीं समझ में आए, सीरियल नंबर वैसे लिखा होता है, सीरियल नंबर सर्टिफिकेट नंबर हो तो डाल दो, नहीं है तो रोल नंबर भी डाल सकते हो। तो हम यहाँ पर कोई भी रैंडम एक नंबर डाल देते हैं। चलिए हमने रैंडम नंबर डाल दिया। अब अपलोड पर क्लिक किया तो देखिए अपलोड पर क्लिक किया, इमेज मस्ट भी, अच्छा ठीक है, इसमें बोला है कि इमेज जो है जेपीजी फाइल में होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, तो हमें उसी इमेज को अपलोड करना पड़ेगा। तो हम उसी इमेज को अपलोड करते हैं। तो देखिए हमें यहाँ पर डमी के लिए कुछ नहीं किया, सिंपल सा अपना जो फोटो था उसी को अपलोड कर दिया। यहाँ पर हमने क्या किया, फ़ोटो को ही अपलोड कर दिया, क्योंकि आप वहाँ पर अपना ओरिजिनल मार्कशीट अपलोड करोगे, बट डेटा देख लेना कि इतने केबी के अंदर होना चाहिए, ठीक है, इतने केबी के अंदर होना चाहिए। जैसे कि आपको बोला है फिफ्टी केबी से लेकर, देखिए ऊपर लिखा हुआ है फिफ्टी केबी से लेकर टू फिफ्टी केबी के बीच में होना चाहिए। और जो इससे पहले मैं अपलोड कर रहा था वो ज़्यादा एम के बी का था, इसलिए नहीं ले रहा था। और हमने देखा फ़ोटो अपलोड किया, यहाँ ऑटोमेटिक ले लेगा, फिर आ जाएगा सक्सेसफुल। अब इसके बाद आपका प्रेफरेंस एंट्री आएगा, तो यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर प्रोसीड पर आगे चलिए। अब आपका रिजर्वेशन कैटेगरी क्या है, रिजर्वेशन कैटेगरी क्योंकि जामिया में रिजर्वेशन चलता है, तो अगर देखिए यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर सपोज that आप ओबीसी हो, ओबीसी हो और मुस्लिम वोमेन भी हो, मुस्लिम वोमेन ओबीसी हो, ठीक है, तो अब उस केस में हमें कौन सा आ, हमें कौन सा सेलेक्ट करना चाहिए, तो उस केस में आपको ओबीसी, मुस्लिम ओबीसी सेलेक्ट करना चाहिए। ठीक है, उस केस में आपको मुस्लिम ओबीसी सेलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि इस केस में क्या होगा कि किसी कोई सीट है जिसमें मुस्लिम वोमेन भी फाइट कर रही है और, और मुस्लिम, देखिए सॉरी, अगर कोई सीट है तो अगर आप वोमेन कैटेगरी से है, वोमेन कैटेगरी से है तो आपको मुस्लिम वोमेन नहीं भरना है, आपको मुस्लिम वोमेन ओबीसी भरना है, मतलब मुस्लिम ओबीसी आपको भरना है। इससे एक फ़ायदा ये होगा कि ओबीसी सीट में आप तो फाइट करोगे करोगे, साथ ही साथ अपने मुस्लिम वोमेन में भी फाइट करोगे और मुस्लिम में भी फाइट किया कर सकते हैं आप, और फिर जनरल में भी फाइट कर, कर सकते हैं आप, मतलब इन सभी सीटों के लिए आप फाइट कर सकते हो। तो ये बात ध्यान देना कि अगर आप मुस्लिम ओबीसी हो, मुस्लिम वोमेन ओबीसी हो तो उस केस में आप मुस्लिम वोमेन मत सेलेक्ट करना, मुस्लिम ओबीसी सेलेक्ट करना। ठीक है, फिर इसके बाद हमने सेवन नेक्स्ट कर दिया। तो देखिए सेवन नेक्स्ट करते ही आपका ऐसे एक एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, जिसमें आपका आप दोबारा चेक कर लीजिए कि आपका फादर नेम, मदर नेम और आपका जो पेरेंट्स का जो भी नेम है ये सब सही है कि नहीं, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर वगैरह सही है कि नहीं है। ठीक है, सब चेक करने के बाद फिर आप फिर, फिर आप आपको फाइनली क्या करना है, सबमिट करना है। तो ये हम सब चेक करके फिर फाइनली सबमिट करके दिखाते हैं आपको और आगे क्या प्रोसेस है। देखिए अब हमने चेक कर लिया कि ऊपर का डेटा सारे डेटा सही है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर टिक टैप कर देंगे कि I confirm the above. फिर उसके बाद आपको क्या करना है, जो यहाँ पर लिखा हुआ है कंफर्म एंड सबमिट, उस पर आपको क्लिक करना है। तो आइए हम वही करके आपको दिखाते हैं कि आगे क्या स्टेप है इसका। अब इसके बाद देखिए आपका पेमेंट का आ गया, जैसे हमने उस पर टैप किया पेमेंट के लिए आ गया, तो यहाँ से आप पेमेंट कर दीजिए। देखिए दोनों जगह का पेमेंट होगा, एक तो आपने CUET में पेमेंट किया होगा उसका अलग से पेमेंट होगा, और यहाँ इसका पेमेंट अलग से होगा, इसका पेमेंट आपको अलग से करना पड़ेगा। ठीक है, मेन बर्डन, फीस का बर्डन बढ़ गया है, बाकी सब वही है। ऐसा कह, सिर्फ कहने के लिए कि एक फॉर्म भरो और हर जगह एडमिशन लो, एक मतलब उतने अगर देखा जाए फाइनेंशियल व्यू से तो फाइनेंशियल व्यू से काफ़ी ज़्यादा बर्डन पड़ गया स्टूडेंट पर, क्योंकि पहले क्या होता था, अगर आपको जामिया का फॉर्म भरना था सिर्फ आपका जामिया का पेमेंट करना होता था, जामिया का पेमेंट करना होता था। तो अब क्या है, जामिया का भी पेमेंट करना है और साथ साथ CUET का भी पेमेंट करना है। हालांकि वो उस कोर्स में अप्लाई कीजिएगा जो सिमिलर हो, जो जामिया भी कराती है, डीयू भी कराती है, अगर एक से ज़्यादा जहाँ मल्टीपल आपको सिलेक्शन मिले वो कोर्स ज़्यादा आप सेलेक्ट कीजिए। इससे क्या होगा, आपको CUET का सिर्फ एक बार पेमेंट करना पड़ेगा और उसी पेमेंट से आप क्या कर सकते हो, जामिया का भी फॉर्म भर सकते हो, मतलब पेमेंट तो करना पड़ेगा, डीयू का भी फॉर्म भर सकते हो, पेमेंट तो करना पड़ेगा, और साथ ही साथ अलीगढ़ का भी फॉर्म भर सकते हो। तो ये थोड़ा देख के आप अपना डिसीजन लीजिएगा। आइए हम आगे चलते हैं पेमेंट की तरफ। तो देखिए जिसका इस बार का पेमेंट है आपका पाँच सौ पचास रुपये पेमेंट लग रहा है, आप यहाँ से देख सकते हैं पाँच सौ पचास रुपये आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ये आपका एप्लीकेशन आईडी, आपका कोर्स है, कोर्स नेम आ जाएगा। फिर यहाँ से टाइप सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब कोशिश कीजिएगा कि डेबिट कार्ड से भरने का, डेबिट कार्ड से भरने का कोशिश कीजिए, क्योंकि इसमें बहुत ही प्रोसेसिंग चार्ज जो है बहुत कम है। प्रोसेसिंग चार्ज सबसे कम जो है डेबिट कार्ड का ही है, डेबिट कार्ड का ही है। तो यहाँ से आप पेमेंट करने के बाद आप आगे फॉर्म भर दीजिएगा, पेमेंट हो जाएगा आपका। आइए अब नेक्स्ट स्टेप चलते हैं, क्योंकि हमें तो हम, हमने तो बस एक डमी फॉर्म भरा है, तो आपको पेमेंट करके दिखाते हैं कैसे पेमेंट होगा।
अब देखिए यहाँ पर ऑनलाइन हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया तो ऑनलाइन सेलेक्ट किया तो फिर हमारे पास एक ऐसा विंडो ओपन हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, डेबिट कार्ड पर टैप करना है, डेबिट कार्ड पर टैप करना है। फिर यहाँ नीचे आ रहा है कि आपको जो है कि पाँच सौ पचास रुपये तो वो है, लेकिन उसके साथ ही साथ चौदह रुपये दस पैसे आपका प्रोसेसिंग चार्ज लेगा। वही अगर नेट बैंकिंग के थ्रू जाएंगे तो देखिए तीस रुपये ले रहा है। अगर वही नेट बैंकिंग अदर का देखेंगे तो पच्चीस रुपये लग रहा है। अगर एस बी आई से जाएंगे तो तीस रुपये लगेगा और अदर नेट बैंकिंग से जाएंगे तो पच्चीस रुपये लगेगा। और चाहे क्रेडिट कार्ड हो चाहे डेबिट कार्ड हो, क्रेडिट डेबिट दोनों से चौदह रुपये दस पैसे लग रहा है, ठीक है। तो टोटल मिला के आपको एक फॉर्म भरने का कितना चार्ज लगेगा आपका, पाँच पाँच सौ चौंसठ रुपये लग रहा है, पाँच सौ चौंसठ रुपये दस पैसे के अराउंड आपका चार्ज लग रहा है। उसके बाद आपको प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना, प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। तो देखिए प्रोसीड टू पे करने पर एक बार फिर से कंफर्मेशन के लिए आ रहा है कि आप देख लीजिए जो आप पेमेंट करें सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, क्योंकि एक बार पेमेंट हो जाएगा तो, तो एडिट कर एडिट नहीं होगा, फिर दोबारा एडिट नहीं होगा। तो नेम, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ये दोनों अच्छे से चेक कर लीजिए। फिर इसके बाद पे नाउ पर क्लिक कीजिएगा, पे नाउ पर क्लिक कीजिएगा। तो हमने चेक कर लिया सही, अब पे नाउ पर क्लिक करके दिखाते हैं आपको कि नेक्स्ट स्टेप क्या है। तो देखिए जैसे ही पे नाउ पर क्लिक किया, यहाँ पर आपसे कार्ड नंबर मांगेगा, कार्ड नंबर दे दीजिएगा, एक्सपायरी दे दीजिएगा और यहाँ पर कार्ड होल्डर नेम, तो यहाँ पर जो कार्ड होल्डर कार्ड पर नाम लिखा होता है वही नाम यहाँ पर सर यहाँ पर फीड कीजिएगा। उसके साथ आ, जो थ्री डिजिट का आपका सी वी वी कोड होता है उसको क्लिक मतलब उसको फीड करने के बाद आपको क्या करना है, पे नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही पे नाउ पर क्लिक करेंगे आपका पेमेंट हो जाएगा। एक ओ टी पी आएगा आपके मोबाइल पर, अगर आपका ट्रांजेक्शन लिया गया होगा कि हर ट्रांजेक्शन पर ओ टी पी जाए तो उस केस में एक ओ टी पी जाएगा, उस ओ टी पी को यहाँ फीड कीजिए, फिर आपका पेमेंट हो गया, आपका फॉर्म भर गया। तो वीडियो अगर थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम मैं लाता रहता हूँ। अगर बेल आइकन को प्रेस किए रहेंगे तो क्या होगा कि जैसे ही कोई वीडियो आएगा आप तक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिए। Thanks for watching.